दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं telegram से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप telegram यूजर हैं, अगर आपको telegram पर इस तरह का एरर फेस होता है, इस तरह का एरर देखने को मिलता है, an internal error occurred, please try again later, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो से तीन मेथड बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं किस प्रकार आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको एक काम कर लेना है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ और आपको बताते हैं किस तरह से आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। पहले स्टेप के अंदर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपको यहाँ मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा, ऊपर सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है telegram. telegram वाली एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आ जाने के बाद आपको नीचे की तरफ तीन ऑप्शन दिखेंगे, force stop, uninstall, manage space. आपको मैनेज स्पेस पर क्लिक करना है और यहाँ आ जाने के बाद आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स देखने को मिलेगी, आपको इन पर क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर लोकल डाटाबेस पर क्लिक कर देना और यहाँ से कर देना इसको क्लियर। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है, ऐप परमिशन पर आना है और जितनी भी ऐप परमिशन इनको बारी बारी से आपको अलाउ करना है। फिर आपको डाटा यूसेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद अगर इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन डिसेबल हो रखा है तो इस तरह से इनेबल कर लेना। और फिर दोस्तों आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आना होगा। बैक आ जाने के बाद आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। ऊपर आपको सर्च बार दिखाई देगा, सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है telegram. तो telegram पर आपको ये चेक करना है कि आपके telegram पर इस तरह से कोई अपडेट तो नहीं आई हुई। अगर दोस्तों आपको telegram पर यहाँ अपडेट देखने को मिलती है तो आप अपने telegram को यहाँ से अपडेट कर लेना और उसके बाद आपको बिल्कुल बैक आना है और बैकग्राउंड से एक बार अपने telegram को क्लोज कर देना है और फिर अगेन आपको अपने telegram को एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो गाइस ईजिली जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाएगा। अगर दोस्तों फिर भी आपकी problem same as it is बनी हुई है तब गाइज आपको एक काम कर लेना है, जो आपकी telegram एप्लीकेशन है आपको उस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और यहाँ से इसको अनइंस्टॉल कर देना है। फिर आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है, ऊपर आपको सर्च बार दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको टाइप करना है telegram ओल्ड वर्जन। जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं तो ऊपर आपको अप टू डाउन वाली साइड दिखेगी, इस पर आ जाना है। फिर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर telegram के जितनी भी ओल्ड वर्जन है, ओल्ड एपीके है, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप इनमें से किसी भी ओल्ड एपीके को इंस्टॉल कर लेना और वहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है, जिसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व हो जाती है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो की हेल्प से आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है, तो उम्मीद करूंगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।